आज इस वीडियो में हम B.Sc फर्स्ट ईयर के Organic chemistry के टॉपिक Alkyne पर डिस्कस करेंगे। इसके पहले हमने Alkyne के बारे में पढ़ा था कि जो भी हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, मीन्स जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर जो कंपाउंड बने होते हैं उनको बोलते हैं हाइड्रोकार्बन। तो जो भी हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनमें जो कार्बन होता है, तो दो कार्बन के बिटवीन जब ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है तो इस टाइप के जो कंपाउंड बनते हैं जिसमें कार्बन कार्बन के बिटवीन ट्रिपल बॉन्ड होता है उनको Alkyne कंपाउंड्स बोलते हैं। ऐसे हाइड्रोकार्बन जिसमें का, दो कार्बन के बिटवीन एक एटलीस्ट एक ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट हो, ऐसे कंपाउंड्स कहलाते हैं Alkyne कंपाउंड्स। Alkyne के लिए जनरल फार्मूला होता है C N H two N minus two. अब हम यहाँ पर एन के प्लेस पर अगर वन लें तो केवल कार्बन एक होगा, लेकिन यहाँ पर दो कार्बन के बिटवीन डबल ट्रिपल बॉन्ड होते हैं तो यहाँ पर हम लेंगे एन के प्लेस पर लेंगे टू। जब एन के प्लेस पर टू लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सी टू एच, इसका डबल हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, तो फोर माइनस टू तो यहाँ पर हो जाएगा टू, मतलब C two H two, means यहाँ पर कंपाउंड बनेगा C H triple bond C H. तो इस सब के जो कंपाउंड होते हैं जिनमें कार्बन कार्बन के बिटवीन ट्रिपल बॉन्ड होते हैं वो कंपाउंड कहलाते हैं Alkyne कंपाउंड्स। यहाँ पर हम कुछ एग्जांपल देखेंगे, नॉमेनक्लेचर देखेंगे। यहाँ पर लिखा है हमने formula C H triple bond इधर सी एच। तो इस, ये जो कंपाउंड होता है, ये जो हाइड्रोकार्बन्स होता है, Alkyne होता है, इसका कॉमन नेम होता है एसिटाइलिन। एसिटाइलिन एक गैस होती है। ये जो एसिटाइलिन होता है ये ऑर्डरलेस गैस होती है, लेकिन जब इसमें इम्प्योरिटीज़ होती है तो इसकी गार्लिक जैसी स्मेल आती है। इसका आईयूपीएसी नेम होता है इथाइलिन, क्योंकि यहाँ पर दो कार्बन है, दो कार्बन के लिए वर्ड यूज करते हैं हम इथ, और यहाँ पर Alkyne कंपाउंड है, ट्रिपल बॉन्ड वाले कंपाउंड है, तो लग जाएगा वाई एन ई, तो इसका नाम हो जाएगा इथाइन। हम सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं C H three single bond C triple bond C और सिंगल बॉन्ड एच। यहाँ पर तीन कार्बन वाला Alkyne है, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है। ये जो कंपाउंड है इसका कॉमन नेम होता है एलाइलिन। यहाँ पर तीन कार्बन है तो यहाँ पर होगा प्रोप वाला कंपाउंड होगा मेथ एथ प्रोप, ऐसे काउंटिंग चलती है। यहाँ पर हो जाएगा प्रोप और ट्रिपल बॉन्ड है, Alkyne कंपाउंड है, तो लास्ट में लग जाएगा वाई एन ई। नेक्स्ट हम एग्जांपल देखेंगे C H three single bond C triple bond C single bond C H three. इसका कॉमन नेम होता है इथाइल एसिटाइलिन। इसका आईयूपीएसी नेम होता है वन ब्यूटाइन। यहाँ पर टोटल फोर कार्बन है, first second third and fourth, four carbon हमारा यहाँ पर ब्यूट कंपाउंड है तो यहाँ पर लिख देंगे ब्यूट, और Alkyne कंपाउंड है तो लास्ट में लग जाएगा वाई एन, इसलिए इसका नाम हो जाएगा ब्यूटाइन। आगे हम यहाँ पर Alkyne की मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखेंगे। तो इसकी फर्स्ट मेथड है फ्रॉम एल्डिहाइड एंड कीटोन। जो यहाँ पर लिया हमने एसीटोन, जब कीटोन की रिएक्शन करवाते हैं फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ तो ये इन दोनों की रिएक्शन से यहाँ पर फॉर्मेशन होता है टू टू डाइक्लोरोप्रोपेन का। ये जो टू टू डाइक्लोरोप्रोपेन है, इसके आगे अल्कोहलिक KOH के साथ जब इसकी रिएक्शन करवाई जाती है तो यहाँ पर फॉर्मेशन होता है मिथाइल एसिटाइलिन का और टू एच टू के मॉलिक्यूल बाहर निकलते हैं। यहाँ पर एसीटोन और फास्फोरस पेंटाक्लोराइड की रिएक्शन होगी तो यहाँ से ये जो ऑक्सीजन है बॉन्ड ब्रेक करके यहाँ से बाहर निकलेगा और यहाँ से टू क्लोरीन बाहर निकल जाएँगे और यहाँ पर बचेगा पी, एक फास्फोरस बचेगा और तीन क्लोरीन के बचेंगे। तो यहाँ पर स्टेप्स पर फॉर्मेशन हो जाएगा सी एच थ्री सी और दो क्लोरीन यहाँ पर डबल बॉन्ड के द्वारा जब ऑक्सीजन निकलेगा तो यहाँ के दो क्लोरीन इसके साथ जुड़ जाएँगे तो यहाँ पर हो जाएगा सी एल टू और यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री। स्टेप्स है फॉर्मेशन होगा टू टू डाइक्लोरोप्रोपेन का। अब यहाँ पर इसके साथ निकलेगा P O C L three के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। अब ये जो टू टू डाइक्लोरोप्रोपेन है इसके अल्कोहलिक के के साथ जब रिएक्शन करवाएँगे तो यहाँ पर मिथाइल एसिटाइलिन और यहाँ पर निकल जाएगा two K C L two H two के मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएँगे। यहाँ पर C H three single bond रहेगा कार्बन। अब यहाँ से जो दो क्लोरीन है ये अपने दो बॉन्ड ब्रेक करके बाहर निकल जाएँगे। स्टेप्स यहाँ पर बॉन्डिंग थी इस कार्बन के साथ, इधर सी एल जुड़ा था, एक इधर सी एल, ये दोनों बॉन्ड ब्रेक हुए, इस कार्बन के पास दो वैलेंसी आ गई। अब यहाँ से ये जो कार्बन है जिसके पास तीन हाइड्रोजन जुड़े हैं तो यहाँ से निकल जाते हैं दो हाइड्रोजन। इस कार्बन के पास भी दो वैलेंसी, इसके पास दो वैलेंस, इस कार्बन के पास दो वैलेंसी, इस कार्बन के पास दो वैलेंसी, ये यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड के द्वारा पहले से जुड़े हैं और दो दो वैलेंसी से मिलकर यहाँ पर बन जाएगा कार्बन, कार्बन के बिटवीन ट्रिपल बॉन्ड। तो यहाँ पर फॉर्मेशन होगा मिथाइल एसिटाइलिन का। अब यहाँ के दो क्लोरीन और यहाँ के टू पोटेशियम, ये टू के सी एल के फॉर्म में बाहर निकल जाएँगे। अब यहाँ के दो हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन, यहाँ पर टू एच टू ओ के फॉर्म और यहाँ के दो हाइड्रोजन स्टेप्स हैं, टू एच टू ओ के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। स्टेप्स है फॉर्मेशन होगा एसिटाइलिन का। अब हम यहाँ पर सेकेंड मेथड देखते हैं बाय डायरेक्ट सिंथेसिस। जो कार्बन होता है जब उसकी रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ डायरेक्ट करवाई जाती है, कार्बन की रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ करवाई जाती है इलेक्ट्रिक आर्क की प्रेजेंस में, इलेक्ट्रिक आर्क दिए जाते हैं, हीट दी जाती है और हाई टेम्परेचर पर जब इनकी रिएक्शन करवाई जाती है तो यहाँ पर एसिटाइलिन का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर टू कार्बन टू हाइड्रोजन ये ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा यहाँ पर फॉर्मेशन करते हैं एसिटाइलिन का। थर्ड मेथड देखते हैं हम बाय ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन एल्काइल हैलाइड के साथ करवाई जाती है तब भी Alkyne का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर लिया है हमने Grignard reagent acetylene magnesium halide, इसकी रिएक्शन करवाते हैं एल्काइल हैलाइड के साथ, तो यहाँ पर फॉर्मेशन होगा मिथाइल एसिटाइलिन का। यहाँ पर जो मैग्नीशियम के साथ, यहाँ पर जो इस कार्बन के साथ इधर मैग्नीशियम आयोडाइड है तो ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके यहाँ से बाहर निकलेगा। जैसे ही यहाँ से मैग्नीशियम इधर बॉन्ड ब्रेक होगा यहाँ से बाहर निकलेगा, इस कार्बन के पास एक वैलेंसी आएगी। यहाँ पर जो एल्काइल हैलाइड में मिथाइल और इधर आयोडीन जुड़ा है तो यहाँ पर इनके बीच बॉन्डिंग ब्रेक होगी, यहाँ से सी एच थ्री अलग होगा और इधर आयोडीन अलग होगा। ये जो यहाँ से निकलेगा आयोडीन ये जुड़ जाएगा इसके साथ, यहाँ पर हो जाएगा एम जी आई टू।
और यहाँ पर ये जो सी एच थ्री जुड़ जाएगा इस कार्बन के साथ तो यहाँ पर हो जाएगा H single bond C triple bond C और यहाँ पर सिंगल बॉन्ड हो जाएगा सी एच थ्री स्टेप्स यहाँ पर बन जाएगा मिथाइल एसिटाइलिन और उधर एम जी आई टू बाहर निकल जाएगा। नेक्स्ट फोर्थ वाली मेथड है by electrolysis of salt of unsaturated dicarboxylic acid, ये इसी को बोलते हैं कॉल्बे रिएक्शन। जो मैलिक एसिड और जो फॉर्मिक एसिड होते हैं उनके जो सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट होते हैं, जो मैलोइक एसिड और फ्यूमेरिक एसिड होते हैं, जो उनके पोटेशियम या सोडियम सॉल्ट होते हैं, जब उनके एक्वस सॉल्यूशन को इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस की जाती है तब यहाँ पर Alkyne का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर हमने पोटेशियम के सॉल्ट लिए हैं। पहले यहाँ से जो दो दो पोटेशियम है वो यहाँ से बाहर निकल जाते हैं, तो यहाँ पर इन कार्बन के ऊपर आ जाता है नेगेटिव साइन। अब यहाँ से नेक्स्ट रिएक्शन में ये जो कंपाउंड बना है, यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक करके CO2 अलग निकल जाता है, यहाँ से भी CO2 इस टाइप से टू CO2 के मॉलिक्यूल बाहर निकल जाते हैं और जैसे ही यहाँ से CO2 के मॉलिक्यूल बाहर निकलेंगे इनके पास एक एक वैलेंसी आएगी और इधर इनके बिटवीन बन जाएगा ट्रिपल बॉन्ड। इस टाइप से यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाएगा एसिटाइलिन का। तो यहाँ पर जब जो मेलोइक मेलोइक एसिड और फ्यूमेरिक एसिड की जो पोटेशियम या सोडियम सॉल्ट के जो एक्वस सॉल्यूशन होते हैं उसका जब इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस करवाई जाती है तब यहाँ पर Alkyne का फॉर्मेशन होता है।